तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब शैनल स्टडी जोन पर दोस्तो पोस्पॉंड को लेकर एक बहुत ही महत्रमपूर अपडेट निकल कर आ रही है दोस्तो जो आप सभी को यहाँ पर जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि नैशनल टेस्टिंग एजनसी एंटिये के दोवारा आप सभी के लिए काफी बड़ी अपडेट जो निकल कर आ रही है और दोनों ही अपडेट आप सभी के लिए काफी ज़दा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि दोस्तों इसके विहाब पर आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि क्या नैशनल टेस्टिंग एजनसी जो है क्या वो यूजी की एक्जाम पोस्पॉंट करने के ख्यालों में है कि नहीं है दोस्तों इस के दोरा आप यह एकदम बिल्कुल ही अनुमान लगा सकते हैं जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि NTA दोरा आप सभी के लिए मतलब जो कल रात में अभी से कुछ घंटे पहले NTA दोरा एक पॉब्लिक नोटिस जारी किया गया था जिसमें कि यह नोटिस है जिसमें कि आप देख सकते हैं कि यह correction window है यानि कि अगर आपके form submit करते समय कोई भी अगर error आ चुका है तो इस इस form को आप easily जो है वो correction कर सकते हैं जिसको लेकर correction window दुबारा यहाँ पर खोला गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसको लेकर आप सभी यह सोच रहे हैं कि अगर correction window NTA दुबारा खोला जा रहा है तो क्या हमारी exam को लेकर NTA कोई information देगा कि नहीं देगा दोस्तों यहाँ पर आप सोच सकते हैं क्योंकि जो आपको date दी गई है वो 14-16 जून तक है यानि कि दो दिन तक आपकी correction window रात 9 बज़ तक कुले रहेगी अगर कोई भी गलती है तो वो आप अपनी जो गलतिया को वो सुधार सकते हैं पर दोस्तों सवाल यह है कि correction window open करने से क्या NTA जो है fully full जो है यहाँ पर वो stop कर चुका है postpone को लेकर क्योंकि दोस्तों NTA दोरा जब correction window जारी किया जा रहा है उसकी link को active किया जा रहा है पर दोस्तों आप सो सकते हैं कि आपकी जो यहाँ पर जो डेड़ मैने से जो परियास चल रही है UG postpone को लेकर क्या वो पूरे तरह से असफल होगी क्योंकि NTA दोरा इसके regarding कोई भी information धी नहीं जा रही है तो आप यह जान सकते हैं कि दोस्तों NTA किसी भी हाल में यह नहीं चाहता है कि इस UG exam को postpone किया जाए क्योंकि दोस्तों UG exam को postpone के लिए सीधा सीधा यहाँ पर एक निर्ने निकल कर आया पाया था उनके अधिकारियों दोरा कि जो CUT की जो exam है वो यहाँ पर जुलाई में कराई जाएगी जिसकी लिए यहाँ पर जो date निधारी गए थी second या first या second week में तो इसकी possibility बन रही थी पर दोस्तों अभी इसकी भी exam की date जारी नहीं की जारी है जिसको लेकर आप सोच सकते हैं कि NTA दोरा यहाँ पर यह असपस्ट जो यहाँ पर भी हाँ समझ सकते हैं कि जो आप सभी को समझाने की quiz कर रहा है कि आप अपने study पर ही ध्यान देजिए UG postpone को लेकर बिलकुल ही कम उमीद रखने की chances हैं बन रहे हैं तो क्योंकि correction window open करने से यह आप सो सकते हैं कि आपकी जो नजदीक है वो date आ चुकी है पर exam postpone को लेकर NTA दोरा कोई response नहीं मिल रही है जबकि correction window और उनकी जो आगे की process हो रही है पर जो चीचकी process होनी चाहिए थी वो process बिलकुल ही नहीं हो रही है तो दोस्तों यहां पर आपको क्या लगता है comment करके जुरू बताईएगा और फिर भी दोस्तों अगर किसी तरह का error आपके form में हो चुका है तो वह आप easily जो है यहां पर सुधा सकते हैं तो इसके बारे मे है दोस्तों अगले वीडियो में कप दोस्तों जाहें देर